नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें Expenditure kaise create करनी है, कैसे हमें Print payment advice PPA का प्रिंट निकालना है और सेव करनी है। सबसे पहले हम बात करेंगे, हमने वेंडर क्रिएट कर लिया है, वेंडर को हमने मैप कर लिया है, हमने डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर को भी रजिस्टर कर लिया था। अब हमें क्रिएट करना है Expenditure. सबसे पहले हमने जिस वेंडर से हम उसका अकाउंट नंबर लाए हैं उसको हमने मैप कर लिया है, तो हम उसको ही, उसकी ही Expenditure create करेंगे। इसके लिए हम Expenditure पर क्लिक करेंगे और ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। Expenditure में ऐड न्यू पर क्लिक करके एक नया पेज खुल गया है। इसमें सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है स्कीम। सबसे पहले हम स्कीम सिलेक्ट करेंगे। स्कीम है हमारी यूपी 113 Samagra Shiksha elementary education 3667 UP। Project हमें सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। बैंक अकाउंट ऑटोमेटिकली यहाँ पर फीड हो जाएगा। जो हमारा PFMS का बैंक अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली हमें शो होगा। इसके बाद हम सिलेक्ट करेंगे Expenditure डन फॉर। यहाँ पर वेंडर और बेनिफिशियरी दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो हम वेंडर को कर रहे हैं तो हम यहाँ पर वेंडर सिलेक्ट करेंगे। अब हमने जो वेंडर हमने मैप किया है उस वेंडर को हम यहाँ पर ऐड करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन है सिलेक्ट वेंडर। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं एक नई पॉपअप विंडो ओपन हो रही है और यहाँ पर जो वेंडर हमने मैप किए हैं उनकी लिस्ट भी हमें शो हो रही है। तो यहाँ से हम उसको सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर उसका नाम हमें आ गया, यहाँ पर शो हो रहा है। अब हम नेक्स्ट जो हमारा बॉक्स है वो है लेटर और ऑफिस ऑर्डर नंबर। जो हमने एसएमसी की मीटिंग में जो हमने लेटर और ऑफिस ऑर्डर नंबर निकाला है वो हम यहाँ पर लिख लेंगे। जैसे हम लिख लेते हैं यहाँ पर हम स्टेशनरी का पैसा निकाल रहे हैं चेक प्रोग्राम की, तो स्टेशनरी चेक स्लैश सेशन 2022-23, तो ये हमने ऑफिस ऑर्डर नंबर इसको दे दिया। फाइल चूज फाइल हमें करने की जरूरत नहीं है, फाइल अपलोड करने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पर है uploaded sanction letter sanction date, यहाँ पर हम सेम डेट कर लेते हैं। अब है टोटल अमाउंट। टोटल अमाउंट जितने अमाउंट का हमारा बिल बना है, यहाँ पर हमारा 700 रुपये का बना है तो हमने यहाँ पर 700 डाल दिया। अब हमें नरेशन लिखनी है। नरेशन में जिस भी मद के लिए हम खर्च रहे हैं वो हम यहाँ पर डाल देंगे, ताकि हमें बाद में पासबुक प्रिंट में हमें शो भी हो जाए कि हमने किस मद के लिए पैसा खर्च किया है। अब देखिए <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है सिलेक्ट स्कीम। अब हमें स्कीम सिलेक्ट करनी है जिस मद में हम पैसे को खर्च कर रहे हैं। अब हम कर रहे हैं यहाँ पर चहक प्रोग्राम के लिए, तो हम यहाँ पर चहक प्रोग्राम की स्कीम सिलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर यूपी वन वन थ्री डाल के मैंने सर्च किया तो यहाँ पर यूपी वन वन थ्री की सभी स्कीम आ गई हैं। हम यहाँ पर चहक की स्कीम सिलेक्ट करेंगे। ये है F point zero one point two two. ये चहक प्रोग्राम के जो सत्ताईस सौ रुपये आए थे उसके लिए हमें ये सिलेक्ट करना है। इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, वो आप यहाँ पर सर्च कर कर सिलेक्ट कर लेंगे। अब एक्सपेंस टाइप में हम रिवेन्यू को सिलेक्ट करेंगे और जितना हमारा बिल है उसकी हम कितने परसेंट पेमेंट कर रहे हैं। अगर हम पूरी पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर हंड्रेड डाल देंगे और अमाउंट ऑटोमेटिकली हमें यहाँ पर शो हो गया। अब हम इसको ऐड पर क्लिक करेंगे। अब ये ऐड पर हमने क्लिक कर लिया है। यहाँ पर स्कीम शो हो रही है, अमाउंट शो हो रहा है और एक्सपेंस टाइप रिवेन्यू। अब हम इस बॉक्स पे सिलेक्ट कर कर इसको हम सेव कर देंगे। अब हमारा ट्रांजैक्शन का एक वाउचर नंबर क्रिएट हो गया है, इसको हम चाहें तो इसको नोट भी कर सकते हैं। ओके पर हम क्लिक करेंगे। अब देखिए expenditure detail save successfully, do you want to proceed with pay detail, हम येस पर क्लिक करेंगे। येस पर हमने क्लिक किया। यहाँ पर देखिए सब डिटेल आ गई है, अमाउंट आ गई है, क्रिएटेड बाय, यहाँ पर डाटा ऑपरेटर की आईडी आ गई है, नरेशन यहाँ पर शो हो गई है, सैंक्शन डेट शो हो गई है, क्रिएटेड ऑन यहाँ पर शो हो गया है। अब यहाँ पर हमें सबसे लास्ट में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है इंस्ट्रूमेंट टाइप। आपको यहाँ पर प्रॉब्लम शो हो सकती है, यहाँ पर आप सिलेक्ट करने पर आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन शो नहीं होगा। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है कि हमें बैंक अकाउंट को कैसे एक्टिवेट करना है। तो वो एजेंसी एडमिन की आईडी से आपको बैंक अकाउंट एक्टिवेट करने के बाद ये ऑप्शन शो होगा e payment using print advice. इसको हम सिलेक्ट करेंगे और ऐड पर क्लिक करेंगे। ऐड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ, हमारे पास पार्टी का नेम आ गया, वेंडर का नाम आ गया, उसका IFSC code, account number, amount जो ट्रांसफर होनी है, और यहाँ पर नरेशन फॉर पासबुक में हम नरेशन भी लिख देंगे, स्टेशनरी फॉर चहक प्रोग्राम। ये हमने यहाँ पर नरेशन लिख दी है। यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन भी है, अगर हमें कोई डिटेल गलत लग रही है तो हम इसको डिलीट भी कर सकते हैं, और बाकी सब ठीक है तो हम यहाँ पर है do you want to add the deduction detail, यहाँ पर नो ही रहने दीजिए और इसको कंफर्म कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए payee detail, payee detail has been confirmed successfully. यहाँ पर पेई की जो डिटेल है वो सक्सेसफुली कंफर्म हो गई है। अब हम इसको अप्रूवल के लिए सबमिट कर देंगे। सक्सेसफुली सेव्ड फॉर सबमिटेड। अब हमारी जो <clears throat> एप्लीकेशन है वो अप्रूवल के लिए चली गई है। अब यहाँ पर डाटा ऑपरेटर का रोल खत्म होता है और डाटा अप्रूवर का रोल शुरू होता है। अब डाटा अप्रूवर इस एप्लीकेशन को अप्रूव करेगा, तो हम डाटा अप्रूवर के आईडी से लॉगिन कर लेते हैं।
अब हम डाटा अप्रूवर की आईडी से लॉगिन करेंगे। अब हमने डाटा अप्रूवर की आईडी से लॉगिन कर लिया है। अब डाटा अप्रूवर Expenditure को क्लिक करेगा, अप्रूव पे जाएगा और यहाँ पर स्कीम सिलेक्ट करेगा यूपी वन वन थ्री और यहाँ पर सर्च पर क्लिक करेगा। देखिए यहाँ पर ये आ गया स्टेशनरी चेक, इसको हम सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए सारी डिटेल्स हमें शो हो रही है। सबसे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है अप्रूव और रिजेक्ट। अब डाटा अप्रूवर चाहे तो इसको रिजेक्ट भी कर सकता है और इसको अप्रूव भी कर सकता है। अगर उसको सभी इन्फॉर्मेशन ठीक लगती है, बिल अमाउंट सब ठीक लग रहा है, तो वो इसको अप्रूव कर देगा। अप्रूव पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आ रहा है प्लीज एंटर रिमार्क। यहाँ पर अप्रूवर अपना रिमार्क कुछ भी डाल देगा, approve for approve for Chahak programme stationery, और यहाँ पर अप्रूव पर क्लिक कर कर इसको अप्रूव कर देगा। अब देखिए सक्सेसफुली सेव्ड फॉर अप्रूव्ड। अब यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन अप्रूव हो गई है। अब यहाँ पर डाटा अप्रूवल का रोल फिर खत्म हो गया। अब हम फिर से डाटा ऑपरेटर के आईडी से लॉगिन करेंगे और Print payment advice generate कर लेंगे। अब हमने डाटा अप्रूवर के आईडी से लॉगिन कर लिया है। हम Expenditure पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए सबसे नीचे हमें एक ऑप्शन शो होगा ई पेमेंट प्रिंट एडवाइस, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर स्कीम सिलेक्ट करेंगे UP one one three, financial year select करेंगे दो हज़ार बाईस तेईस और सर्च पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए हमने पहले भी कुछ ट्रांजेक्शन की है तो उनका रिकॉर्ड भी शो हो रहा है। हमारा स्टेशनरी चेक, ये हमारा Print payment advice नंबर आ गया, पेमेंट एडवाइस इस पर क्लिक करेंगे और ये हमारी PPA generate हो गई है। इसको हम प्रिंट पर क्लिक कर कर इसकी पीडीएफ अपने पास सेव कर लेंगे और इस पीडीएफ का प्रिंट निकालकर हम प्रिंसिपल और एसएमसी अध्यक्ष के साइन कराकर बैंक में सबमिट कर देंगे, जिससे कि पेमेंट प्रोसेस हो जाए। तो ये था प्रोसेस कि कैसे हमें Expenditure create करना है, कैसे हमें PPA generate करना है। तो साथियों ये हमारा फाइनल प्रोसेस था। इसके बाद हम बैंक में इसको PPA को सबमिट कर कर पेमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह हम PFMS portal का पूरा प्रोसेस कर सकते हैं। हमारी बाकी वीडियोस भी, बाकी वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा कि हमें वेंडर कैसे क्रिएट करना है, हमें डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर कैसे रजिस्टर करना है, ये सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो धन्यवाद साथियों, मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।